दोस्तों, इस वीडियो को पढ़ने में और तैयार करने में मुझे तीन दिन का टाइम लग गया। अब आप सोचो ये वीडियो कितनी इंपॉर्टेंट होगी, इसमें कितना कंटेंट होगा। आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है डीकंस्ट्रक्शन, जो कि पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म का पार्ट है। मैंने एक कोशिश की है कि इसको एक वीडियो में मैं ढंग से समझा सकूं। ये 22-23 मिनट लंबी वीडियो होगी। बहुत दिनों बाद में मैं इतनी लंबी वीडियो बना रहा हूं, लेकिन इसके अंदर मैं कोशिश करूंगा कि इसके अंदर जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं डीकंस्ट्रक्शन के अंदर और डेरिडा ने क्या-क्या बोला है, सबको इसी वीडियो में समअप कर सकूं। तो मिलता हूं इस वीडियो के एंड में, बहुत ही कमाल की वीडियो होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, आप ढंग से समझना क्योंकि ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। आज का हमारा टॉपिक है डीकंस्ट्रक्शन। हमें सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि ये पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म का पार्ट है। ऐसा माना जाता है कि ये थ्योरी जो आती है डीकंस्ट्रक्शन की थ्योरी, ये पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म का पार्ट है। और पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म का मतलब ये है कि ये स्ट्रक्चरलिज्म के बाद में आया है, लेकिन इसमें स्ट्रक्चरलिज्म की बुराई करना नहीं है, बल्कि स्ट्रक्चरलिज्म के आइडिया के बियॉन्ड जाना पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म है। इतना आपको समझ में आ गया। अब हम चलते हैं डीकंस्ट्रक्शन की थ्योरी पर। पहले हमें इस वर्ड डीकंस्ट्रक्शन का मतलब समझना पड़ेगा। दोस्तों, इसका मतलब डिस्ट्रॉय करना नहीं है। कोई भी जो इसको पहली बार पढ़ेगा डीकंस्ट्रक्शन का मतलब डिस्ट्रॉय करना समझेगा, लेकिन डिस्ट्रॉय करने का मतलब होता है एकदम बर्बाद कर देना, जबकि डीकंस्ट्रक्शन का मतलब है डिसमेंटल करना। डिसमेंटल करने का मतलब आप समझते हो, कोई मशीन है, उसको खोला, खोल करके देखा और समझा कि इसके अंदर क्या चल रहा है। डेरिडा ने डीकंस्ट्रक्शन का आइडिया इसी तरीके से दिया था, डिसमेंटल करना, ना कि डिस्ट्रॉय करना। और हमने स्ट्रक्चरलिज्म वाली वीडियो के अंदर देखा है कि फर्डिनेंड डी सस्योर और उनके जो भी फॉलोअर्स थे, यानी कि स्ट्रक्चरलिस्ट, वो क्या कहते थे, हर चीज़ का एक ढांचा है, एक स्ट्रक्चर है। लेकिन ये डीकंस्ट्रक्शन की थ्योरी जोर देती है डिसमेंटल करने पर। इस डीकंस्ट्रक्शन की थ्योरी को बनाने वाले थे जैक डेरिडा। आगे मैं इनको डेरिडा कहकर बुलाऊंगा। इनको खुद को पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट कहलवाना पसंद नहीं था। इसकी बात हम बाद में करेंगे, मैं आपको समझाऊंगा क्यों पसंद नहीं था। सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं डीकंस्ट्रक्शन को। अगर हमें डीकंस्ट्रक्शन को समझना है तो हमें स्ट्रक्चरलिज्म को समझना पड़ेगा, जिस पर मैं वीडियो बना चुका हूं। स्ट्रक्चरलिज्म में दो जनों के नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, फर्डिनेंड डी सस्योर और क्लाउडे लेवी स्ट्राउस। ये दोनों क्या बोलते थे, स्पेशली फर्डिनेंड डी सस्योर क्या बोलते थे, language is a system of science. यानी अगर हमें किसी वर्ड को समझना है या फिर किसी वर्ड का फिक्स्ड मीनिंग समझना है तो हमें समझना होगा कि वो वर्ड दूसरे वर्ड से कैसे अलग है। जैसे कैट वर्ड है, कैट वर्ड का मीनिंग हमें कैसे समझ में आता है? कैट वर्ड का मीनिंग डिपेंड करता है दूसरे वर्ड्स पर। जैसे बैट, हैट। कैट कैट इसलिए है क्योंकि वो बैट नहीं है, वो हैट नहीं है, वो कैट है, इसलिए उस वर्ड का मीनिंग दूसरे वर्ड्स पर डिपेंड करता है। तो उसका फिक्स मीनिंग समझने के लिए हमें ये समझना पड़ेगा कि कैट कैट इसलिए है क्योंकि वो बैट नहीं है या हैट नहीं है। ऐसा कहते थे फर्डिनेंड डी सस्योर।
लेकिन यहां पर डेरिडा ने सवाल उठाया कि सर शायद आप यहां पर गलत हो। डेरिडा यहां पर क्या बोलते हैं कि किसी भी वर्ड का कोई भी फिक्स्ड मीनिंग नहीं होता, मीनिंग हमेशा कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है। कैसे, समझाने की कोशिश करता हूं। मान लो फर्डिनेंड डी सस्योर ने सवाल पूछा कि कैसे, क्या आप समझा सकते हो, इस बात को प्रूव कर सकते हो? तो डेरिडा बोलते हैं हाँ मैं कर सकता हूं। आपको करना कुछ नहीं है, एक डिक्शनरी उठा लो, कोई भी एक डिक्शनरी उठा लो, रैंडमली किसी भी वर्ड का मतलब सर्च करो। फॉर एग्जाम्पल इंटरेस्ट जो वर्ड है, एक वर्ड आता है इंटरेस्ट, इस वर्ड का मीनिंग सर्च करो। आपको डिक्शनरी में इस वर्ड के पचासों मीनिंग मिल जाएंगे। बोलने के लिए चार या पांच तो मिलेंगे, इस इंटरेस्ट वर्ड के कई मीनिंग मिल जाएंगे, कोई भी एक फाइनल मीनिंग नहीं मिलेगा। हिंदी में समझाता हूं। एक तो इंटरेस्ट का मतलब होता है किसी में रुचि लेना, मतलब आपको किसी में इंटरेस्ट आ रहा है। एक इंटरेस्ट का मतलब होता है किसी से ब्याज लेना। अब आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा मीनिंग ढूंढ रहे हो, ठीक है। आपने इंटरेस्ट को सर्च किया डिक्शनरी के अंदर, आपको कोई डेफिनेशन मिल गई इंग्लिश में। जैसे मैंने गूगल पर सर्च किया तो इसका मतलब निकल कर आया feeling of wanting to know और लर्न अबाउट समथिंग और समवन, ठीक है। लेकिन आप सोचो किसी को वांटिंग का मतलब समझ में नहीं आया, किसी को फीलिंग ऑफ वांटिंग का मतलब समझ में नहीं आया, किसी को लर्न का मतलब समझ में नहीं आया, तो वो क्या करेगा, इन वर्ड्स का मीनिंग सर्च करने में लग जाएगा। तो इंटरेस्ट वर्ड की डेफिनेशन में भी आपको कोई दूसरा ऐसा वर्ड मिलेगा जो आपको समझ में ना आए, तो आप उसकी भी डेफिनेशन सर्च करने पर निकल पड़ोगे। आप देखना वो वर्ड आपको किसी तीसरे वर्ड पर ले जाएगा, वो तीसरा वर्ड चौथे वर्ड पर, और ऐसा करते करते आप तब तक नहीं रुकोगे जब तक आप ये अज्यूम नहीं कर लेते कि मुझे समझ में आ गया। फर्डिनेंड जो बोल रहे हैं कि मीनिंग फिक्स्ड है दिमाग के अंदर, तो डेरिडा उस पर सवाल उठाते हैं, कहते हैं कि मीनिंग कहाँ फिक्स्ड है, मुझे तो नहीं दिख रहा, मैं बस अज्यूम कर लेता हूं कि मुझे कोई चीज समझ में आ गई तो मैं रुक जाता हूं, जबकि मीनिंग हमेशा पोस्टपोन्ड होता रहता है। गौर से सुनना दोस्तों, हाईलाइट कर लो, मीनिंग हमेशा पोस्टपोन्ड होता रहता है। और इसी मीनिंग के पोस्टपोन्ड होने को डेरिडा बोलते हैं डिफरेंस। ये दोस्तों डिफरेंस नहीं है, डिफरेंस है। बेसिकली अगर हम इस वर्ड को कॉमन यूज के हिसाब से देखें तो हम कहेंगे कि स्पेलिंग गलत है, यहां पर ई आना चाहिए बीच में, ए क्यों लिखा है, लेकिन डेरिडा ने जानबूझकर स्पेलिंग गलत की है। इस वर्ड डिफरेंस का मतलब ही है मीनिंग का पोस्टपोन्ड होना। इसको नोट कर लो दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इस तरीके से कोई भी नहीं समझाएगा। सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स इसी वीडियो में क्लियर करूंगा। तो डेरिडा क्या बोलते हैं कि अल्टीमेट मीनिंग या फाइनल मीनिंग जो है वो एक मिथ है। मिथ समझते हो ना, भ्रम, भ्रम जिस तक कोई पहुंच नहीं सकता। हमें बस ये अज्यूम करना पड़ेगा बीच में कहीं पर कि हाँ इसका मतलब हमें समझ में आ गया, तब हम रुक जाएंगे, हमारी खोज रुक जाएगी, लेकिन मीनिंग हमेशा पोस्टपोन होता रहता है और इसको डेरिडा क्या बोलते हैं? डिफरेंस। अब हम चलते हैं एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पर, जिस कॉन्सेप्ट का नाम है बाइनरी अपोजिशन। सारी चीजें एक दूसरे से इंटरलिंक हो जाएगी एंड में, आप बस समझते चलो। बाइनरी अपोजिशन क्या है? डेरिडा बोलते हैं कि स्ट्रक्चरलिस्ट को, मतलब वो लोग जो स्ट्रक्चरलिज्म को फॉलो करते थे, स्ट्रक्चरलिस्ट बोलते हैं उनको, वो पूरी वेस्टर्न फिलोसफी में, पर दोस्तों सारे फिलोसोफर्स की बात कर रहे हैं, प्लेटो से लेकर बर्ट्रेंड रसल तक, सारे फिलोसोफर्स को पढ़ लो, सारे के सारे बाइनरी अपोजिशन के अकॉर्डिंग स्टडी करते हैं हर चीज को। ये बाइनरी अपोजिशन क्या होता है? सिंपल लैंग्वेज में अपोजिट्स ही होते हैं। जैसे व्हाइट का बाइनरी अपोजिट है ब्लैक, मैन का बाइनरी अपोजिट है वुमेन, न्यू का बाइनरी अपोजिट है ओल्ड और रिच का बाइनरी अपोजिट है पुअर। आप समझ रहे हो कि ये तो कॉन्ट्रास्ट हो गए ना? हाँ, ये कॉन्ट्रास्ट हो गए। अब आप ये बोलोगे कि इसमें क्या बुराई है? भाई बाइनरी अपोजिट होता ही है ना, व्हाइट का ब्लैक होता है, मैन का वुमेन होता है, इसमें क्या बुराई है? ये तो सही है ना। लेकिन डेरिडा यहां पर क्या बोलते हैं कि इसमें बुराई है, क्योंकि इस बाइनरी अपोजिशन में हमें कहीं ना कहीं हायरार्की नजर आती है। हायरार्की क्या होता है? हायरार्की का मतलब होता है किसी चीज को ऊंचा रखना, बेटर मानना और दूसरी चीज को नीचे रखना उससे। We know that white is better than black, पूरी दुनिया मानती है। New is better than old, rich is better than poor. तो ये बाइनरी अपोजिशंस में हम किसी एक चीज को ऊपर रखते हैं ये दिखाने के लिए कि something is better than something. इसलिए डेरिडा ने क्या बोला है कि पूरी वेस्टर्न फिलोसफी में प्लेटो से लेकर रसल तक सभी को बाइनरी अपोजिशन के चश्मे से देखने की आदत है। ये बाइनरी अपोजिशन के चश्मे से कैसे? कि एक चीज तो बेटर है और दूसरी चीज में उस पहली चीज से कुछ कमी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, हर कोई जानता है कि नई कार पुरानी कार से बेटर है। जैसे मैन और वुमेन का एग्जाम्पल लेते हैं। हम जानते हैं कि किसी एक की जेंडर हायरार्की है, किसी एक में किसी चीज की कमी है जो दूसरे के पास है और किसी एक में नहीं है। या तो मैन में से वुमेन वर्ड निकला है या फिर वुमेन में से मैन वर्ड निकला है। हो सकता है कि वुमेन में से मैन वर्ड निकला हो, क्योंकि आदमी के पास में वोम नहीं होती है, बच्चे पैदा नहीं कर सकता आदमी, इसलिए मैन वर्ड वुमेन में से निकला है। या तो ऐसा मान लो, या फिर वुमेन वर्ड मैन में से निकला है कि मेल के पास में जो जेनिटल है वो वुमेन के पास में नहीं है। जैसा कि बिब्लिकल स्टोरीज में भी माना गया है कि ईव को एडम की रिब्स में से बनाया गया था। ये बताने की ज़रूरत नहीं है, हम सब जानते हैं कि मैन वर्ड की हायरार्की ज़्यादा है यहाँ पर। जैसा कि आप शेक्सपियर के फेमस ड्रामा मैकबेथ में भी देखो, वहाँ आपको जेंडर स्टडीज़ के बारे में थोड़ा सीखने को मिलेगा। जब आप एक डायलॉग पढ़ोगे वहाँ पर, when you does do it then you were a man, कि तुम जब ये करोगे तभी आदमी कहलाओगे।
आदमी कहलाने से मतलब क्या है, औरत कहलाना गलत है क्या? तो आपको सोसाइटी में ये जो मैन वर्ड है इसकी हायरार्की दिखेगी। अब ऐसा कह सकते हैं कि सोसाइटी जो है वो मैन सेंट्रिक है। अब आप क्या चाहोगे, इस हायरार्की को ख़त्म कर देना चाहिए। तो ऐसे में आप क्या रास्ता निकालोगे? हायरार्की को ख़त्म करने का सीधा सा तरीका आप निकालोगे कि सोसाइटी जो मैन सेंट्रिक है उसको वुमेन सेंट्रिक बना देना चाहिए। समझ रहे हो वुमेन सेंट्रिक से मेरा क्या मतलब है? लेकिन यहां पर क्या होगा, हायरार्की खत्म हो जाएगी? नहीं, एक हायरार्की खत्म होगी, दूसरी तरफ हायरार्की शुरू हो जाएगी। यहां पर डेरिडा क्या बोलते हैं कि हायरार्की को खत्म करने के लिए सब कुछ डिस्ट्रॉय करने की जरूरत नहीं है, बल्कि डीकंस्ट्रक्शन की जरूरत है। हमें सब कुछ डिसमेंटल करके देखने की जरूरत है कि अंदर चल क्या रहा है। वो बोलते हैं कि कंसेप्चुअल ऑर्डर को डिस्प्लेस करना और ओवरटर्न करना होगा। यहां पर आप ढंग से समझने की कोशिश करो डेरिडा क्या बोल रहे हैं, ध्यान लगाकर। वो बोलते हैं कि डीकंस्ट्रक्शन का मतलब सिर्फ एक कॉन्सेप्ट से दूसरे कॉन्सेप्ट की तरफ पास होना नहीं है, जैसा कि मैंने डिक्शनरी का एग्जांपल देकर बताया था, बल्कि इस कंसेप्चुअल ऑर्डर को ओवरटर्न करना, उलटना भी है। जैसे मान लो आपका फ़ोन खराब हो गया तो फ़ोन सही करने वाला आपका फ़ोन तोड़कर थोड़ी देखेगा, वो खोलकर देखेगा ना। वैसे ही डिसमेंटल करना ज़रूरी है और इस कंसेप्चुअल ऑर्डर को ओवरटर्न करना ज़रूरी है। अब आप थोड़ा ढंग से कुर्सी की पेटी बांध लो, हम गहराई में चल रहे हैं। हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि फर्डिनेंड डी सस्योर के आइडियाज़ को कैसे रिजेक्ट करते हैं यहाँ पर डेरिडा। आपने अगर स्ट्रक्चरलिज्म वाली वीडियो देखी हो तो आपको याद होगा फर्डिनेंड डी सस्योर ने क्या कहा था कि हमें अगर एक वर्ड का मतलब समझना है तो दूसरे वर्ड से समझना पड़ेगा। मतलब जैसे मान लो कोई वर्ड कैट है तो वो कैट क्यों है, वो बैट नहीं है, हैट नहीं है, मतलब हमें इस वर्ड का मीनिंग पता चलेगा दूसरे वर्ड्स को समझकर, ठीक है। लेकिन डेरिडा क्या बोलते हैं कि पहला तो कोई भी फिक्स्ड मीनिंग तो है नहीं, मीनिंग शिफ्ट होते रहते हैं, जैसा कि डिक्शनरी वाला एग्जांपल देकर के मैंने आपको समझाया। और दूसरा ये जो कॉन्ट्राडिक्शन जो होते हैं ना, जैसा कि मैंने आपको बताया black and white, man and woman, ये सब बाइनरी अपोजिशन ही तो हैं, तो ये सब आपस में मैसी होते हैं। कैसे समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कोई मेल है, कोई मैन है, आप उसको प्योर मैन कभी नहीं देखोगे। मतलब सारे आदमी एक जैसे नहीं होते ना, कभी-कभी कुछ आदमियों में आपको औरतों वाली क्वालिटी देखने को मिलेगी। इंस्टाग्राम पे देख लो, नाचते हुए मिल जाएंगे। और कुछ वुमेन के अंदर आपको आदमियों वाली क्वालिटी देखने को मिल जाएगी, आवाज़ भारी मिलेगी, उनका थोड़ा मर्दाना स्टाइल। तो यहीं पर डेरिडा बोलते हैं कि ये आपस में मैसी होते हैं और यहीं पर डेरिडा का ट्रेस का कॉन्सेप्ट आता है। ट्रेस का मतलब क्या होता है, गौर से समझना। ट्रेस का मतलब सीधी सी लैंग्वेज में मैं बताऊं तो शैडो होता है दोस्तों, गोस्टली अपीयरेंस। मतलब एक चीज पर दूसरी चीज की शैडो होती है हमेशा, ऑलवेज। और ये ट्रेस एंडलेस चेन में चलती रहती है।
मतलब डेरिडा बोलते हैं कि किसी भी वर्ड का मीनिंग इन ट्रेसेस में, इन शेडोज में छुपा हुआ है। उम्मीद कर रहा हूं आपको ट्रेस का मतलब समझ में आ रहा है दोस्तों, शेडोज। यहां पर डेरिडा ने जो मैसी वर्ड का यूज किया है ना, उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ट्रेस, ट्रेस छुपा हुआ होता है और trace itself does not exist. यहां पर डेरिडा ऐसा बोलते हैं, trace itself does not exist, लेकिन ये पूरी तरह से एब्सेंट भी नहीं होती। तभी तो मैंने कहा कि ट्रेस बिल्कुल शेडो की तरह होती है, ना ही फुली प्रेजेंट और ना ही फुली एब्सेंट। देखो दोस्तों, यहाँ पर डेरिडा ने प्लेटो को भी टारगेट किया है। प्लेटो जो कि पुराने ग्रीक फिलोसोफर थे, प्लेटो ने भी कभी बाइनरी अपोजिशंस का यूज़ किया था। कब किया था? जब उन्होंने स्पीच को राइटिंग से बेटर बताया। यहां पर दोस्तों स्पीच और राइटिंग का कॉन्सेप्ट आता है। मैंने यहां पर आपको कितने कॉन्सेप्ट्स बताए हैं। पहला तो डिफरेंस, बाइनरी अपोजिशन, ट्रेस, और अब हम पढ़ते हैं कि स्पीच और राइटिंग के अंदर यहां पर डेरिडा क्या बोलते हैं। प्लेटो ने कहा था कि speech is better than writing. वो बोलते थे कि writing was not effective means of communicating knowledge, यानी अगर हमें किसी को कुछ समझाना है तो उससे फेस टू फेस कम्युनिकेट जो करोगे वो एक अच्छा जरिया है किसी को समझाने का। आप अगर कुछ लिख दो तो उसको उतना अच्छे तरीके से समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पर स्पीच को राइटिंग से बेटर बताकर बाइनरी अपोजिशन साफ दिखता है हमें कि किसी चीज को किसी से बेटर बताया जा रहा है। स्पीच को राइटिंग से बेटर बताया जा रहा है कि अगर हमें किसी को कुछ समझाना है तो हमें उससे फेस टू फेस कम्युनिकेट करना पड़ेगा, जिससे उसे अच्छे से समझ में आएगा। आपको मालूम ही होगा कि प्लेटो अपने टीचर सोक्रेटिस, दोनों टीचर और स्टूडेंट आपस में सवाल जवाब पूछकर चीज़ों को समझते थे। आप उनके ज़्यादातर वर्क्स में देखोगे ना, प्लेटो के वर्क्स में पढ़ोगे तो आपको लगेगा आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। तो ऑब्वियसली साफ सी बात है कि यहाँ पर प्लेटो स्पीच को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे। उन्होंने बोला है कि स्पीच राइटिंग से ज़्यादा सही है और राइटिंग निकल कर आई है स्पीच से। यहाँ तक कि लिंग्विस्टिक्स के बड़े एक्सपर्ट जैसे फर्डिनेंड डी सॉस्यूर और क्लाउडी लेवी-स्ट्रॉस, ये लोग भी स्पीच को सुपीरियर मानते हैं। स्पीच को सुपीरियर बताने की कोशिश की है राइटिंग से। मैंने कहा था ना बाइनरी अपोजिशन, सारे फिलोसोफर्स वेस्टर्न फिलोसफी में बाइनरी अपोजिशन का यूज़ करते आए हैं। ऐसा बोलते हैं डेरिडा कि एक चीज़ दूसरी से सुपीरियर है। मैं बताता हूँ, डेरिडा ने 1967 में तीन बुक्स लिखी थी और ये तीन बुक्स थी writing and difference, voice and phenomenon और ऑफ ग्रामेटोलॉजी। इन तीनों में ऑफ ग्रामेटोलॉजी जो है तीसरी बुक, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इसी में स्पीच और राइटिंग की बात की है डेरिडा ने।
शुरू से ऐसा माना जाता है कि दिमाग में कोई थॉट आया, वो थॉट बोले जाने वाले वर्ड्स के ज़रिए यानी स्पीच के ज़रिए बाहर निकला दिमाग से, और फिर राइटिंग के ज़रिए उसको पेज पर, पेपर पर लिखा जाता है। तो राइटिंग स्पीच से बनी है, स्पीच से निकल कर आई है। स्पीच पहले आई और राइटिंग बाद में आई। स्पीच ट्रुथ के ज़्यादा क्लोज है। अब दोस्तों यहाँ पर दो टाइप की थ्योरी निकलती है, एक है लोगोसेंट्रिक थ्योरी और एक है फोनोसेंट्रिक थ्योरी। ये दोनों ही थ्योरीज ऐसा मानती है कि पहले दिमाग में थॉट आता है, फिर थॉट से स्पीच के ज़रिए वो थॉट बाहर निकलता है और फिर राइटिंग में जाता है। तो स्पीच पहले आई, राइटिंग बाद में आई। इनफैक्ट डेरिडा ने तो इस लोगोसेंट्रिक थ्योरी को मेटाफिजिक्स ऑफ प्रेजेंस भी कहा है। लोगोसेंट्रिसिज्म में लोगोस को प्रमोट किया जाता है और फोनोसेंट्रिसिज्म में स्पीच को प्रमोट किया जाता है। डेरिडा यहाँ पर अपनी इस बुक ऑफ ग्रामेटोलॉजी में फर्डिनेंड डी सस्योर और क्लाउडे लेवी-स्ट्रॉस दोनों को ये लोगोसेंट्रिक और फोनोसेंट्रिक को प्रमोट करने के लिए क्रिटिसाइज करते हैं, क्योंकि डेरिडा बोलते हैं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, दोनों ही साथ में डेवलप हुए हैं, स्पीच और राइटिंग दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, मैसी हैं जैसा कि मैंने आपको बताया। लैंग्वेज का डेवलपमेंट दोनों से हुआ है, स्पीच और राइटिंग दोनों से। बल्कि राइटिंग में तो अपने आप में बहुत सारी क्वालिटीज होती हैं कि उसके लिए स्पीकर को हमेशा मौजूद नहीं रहना पड़ता। जैसे शेक्सपियर ने बहुत पहले अपने ड्रामाज लिखे थे, आज भी वो लोगों को जा जाकर सुनाते नहीं हैं वो ड्रामाज, लोग खुद पढ़ लेते हैं। तो हमेशा स्पीकर को मौजूद नहीं रहना पड़ता राइटिंग के लिए। राइटिंग खुद अपने रीडर से कम्युनिकेट करती है, अपने रीडर से बात करती है। राइटिंग में और भी बहुत सारी क्वालिटीज़ होती है, जैसे फोनेटिक, नॉन फोनेटिक दोनों हो सकती है राइटिंग, पिक्टोरल होती है, आइडियोग्राफिक होती है, सिंबॉलिक होती है और मल्टी डायमेंशनल भी होती है। जैसे फॉर एग्जांपल शेक्सपियर ने सदियों पहले टेम्पेस्ट को लिख दिया, आज हम टेम्पेस्ट को post colonial point of view से पढ़ते हैं, ठीक है। क्या आपने कभी सोचा था शेक्सपियर ने टेम्पेस्ट को लिखते टाइम पे post colonial view point of view रखा होगा अपने दिमाग के अंदर? नहीं, उनकी राइटिंग आज पोस्ट कॉलोनियल व्यू से पढ़ी जा रही है। राइटिंग के अंदर ये मल्टी डायमेंशनल क्वालिटी होती है कि समय के साथ सालों के बाद जाकर उसके अलग-अलग मतलब निकाले जाते हैं। राइटिंग में ये क्वालिटी होती है। तो डेरिडा बोलते हैं कि सोस्योर खुद ही इन डिफरेंसेस को समझ नहीं पाए, तो वो स्पीच और राइटिंग में फ़र्क कैसे बताते। आप गौर से सुनना दोस्तों, यहाँ पर डेरिडा ने राइटिंग को स्पीच से ऊपर रखने की कोशिश नहीं की है। वो कहते हैं कि राइटिंग और स्पीच दोनों साथ में चले तब जाकर के लैंग्वेज डेवलप हो गई। कोई भी ऊपर या नीचे नहीं है, दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, मैसी मैसी होते हैं आपस में, और ये हायरार्की को प्रमोट नहीं करते, बाइनरी अपोजिशंस को प्रमोट नहीं करते। वो अपने इस डीकंस्ट्रक्शन की आइडिया से ट्रुथ को समझाने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से हम जब दो चीज़ों को कॉन्ट्राडिक्टरी मानते हैं, जैसे स्पीच और राइटिंग, दोनों एक दूसरे के लिए ज़रूरतमंद है, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, हिंदी में बोलूँ तो दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। क्लाउडे लेवी स्ट्राउस को वो ये बोलकर क्रिटिसाइज़ करते हैं कि ये लोगोसेंट्रिसिज्म को प्रमोट करके एथनोसेंट्रिसिज्म को प्रमोट कर रहे हैं। कुल मिलाकर स्पीच और राइटिंग के बीच में रिलेशन को गलत तरीके से प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं। और इन दोनों के साथ साथ ये रूसो को भी क्रिटिसाइज करते हैं। रूसो ने भी अपना एक ऐसे लिखा था दोस्तों, एक ऐसे लिखकर लैंग्वेज में हाथ डालने की कोशिश की थी। रूसो ने लैंग्वेज को लेकर एक ऐसे लिखा था दोस्तों, ओरिजिन ऑफ लैंग्वेजेस, ठीक है। उन्होंने भी सेम सी चीज बोली थी जैसा प्लेटो बोलते आए थे कि राइटिंग का ओरिजिन स्पीच से हुआ है, राइटिंग लैंग्वेज का ओरिजिनल नेचर करप्ट करती है, इसलिए रूसो इसको डेंजरस सप्लीमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेंजरस सप्लीमेंट। इसको नोट कर लो, रूसो ने राइटिंग को डेंजरस सप्लीमेंट कहा है क्योंकि इससे अकेले में प्लेजर मिलता है। जैसे मास्टरबेट करने से अकेले में प्लेजर मिलता है, वैसे ही राइटिंग से अकेले में प्लेजर मिलता है। तो रूसो बोलते हैं ये एक टाइप का चीटिंग नेचर है ना कि अकेले में प्लेजर लिया जा रहा है, ये एक टाइप का डेंजरस सप्लीमेंट होता है। लेकिन डेरिडा बोलते हैं कि ये डेंजरस सप्लीमेंट भी ज़रूरी है। अब इतना सब कुछ समझने के बाद में हमें ये समझना पड़ेगा कि डेरिडा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों हमें डीकंस्ट्रक्शन को पढ़ना चाहिए। दोस्तों डेरिडा इंपॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि इनके आइडियाज़ फिलॉसफी में एकदम नए थे, एकदम नए आइडियाज़ लेकर ये आए थे और आने वाले जनरेशन्स को इन्होंने इंस्पायर किया था। और इनकी ये जो डीकंस्ट्रक्शन थ्योरी है ना, बहुत सारे सब्जेक्ट्स में काम आई थी, जैसे आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर में भी काम आई है। इनके आइडियाज़ एकदम अलग थे और इनको ये जो डीकंस्ट्रक्शन का आइडिया आया था ना, ये आया था मार्टिन लूथर और मार्टिन हाइडेगर के आइडियाज़ से। वो डिस्ट्रक्शन के आइडिया को प्रमोट करते थे। डिस्ट्रक्शन क्या होता है ये भी हमें समझना पड़ेगा। मार्टिन लूथर और मार्टिन हाइडेगर, मार्टिन लूथर के बारे में तो आपको पता ही होगा, ये दोनों क्या मानते थे कि किसी भी फिलोसॉफिकल कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमें समझना होगा कि कौन सी चीज़ है जो उस फिलोसॉफिकल आइडिया को मोटिवेट कर रही है, और उस फिलोसॉफिकल आइडिया को समझने के लिए पहले उसे डिसमेंटल करना पड़ेगा। डिसमेंटल का मैंने, मैंने आपको मतलब बताया था, डिसमेंटल का मतलब डिस्ट्रॉय करना नहीं होता वीडियो की स्टार्टिंग में, डिसमेंटल का मतलब है खोलना, समझना। डेरिडा ने क्या किया, इसी आइडिया को उठाकर टेक्सचुअल रीडिंग में अप्लाई कर दिया। वो बोलते थे कि जिंदगी के सिर्फ दो ही अपोजिट डायमेंशंस थोड़ी होते हैं, अरे जिंदगी तो मल्टी डायमेंशनल चलती है, अगर थोड़ा और गहराई में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि किसी भी वर्ड का कोई भी फिक्स्ड मीनिंग नहीं होता, सब में ट्रेसेस होती है, ट्रेसेस के अंदर मीनिंग होते हैं। आप कैसे एक वर्ड का मीनिंग दूसरे वर्ड से निकाल सकते हो? नहीं निकलेगा एक वर्ड का मीनिंग, वो मीनिंग आपको एक जगह से दूसरी जगह डाइवर्ट करेगा, इसी को हम डिफरेंस कहते हैं। कुल मिलाकर आप थोड़ा और गहराई में जाओगे तो आपको पता लगेगा कि ये स्ट्रक्चर जो हम देख रहे हैं इसका कोई भी फिक्स्ड सेंटर है ही नहीं। एक सिग्निफायर दूसरे सिग्निफायर की तरफ ले जाता है, दूसरा तीसरे, तीसरा चौथे, और चलता ही जाता है ये प्रोसेस। ये एक नेवर एंडिंग चेन है। ये चेन तब तक खत्म नहीं होने वाली जब तक कि आप बीच में ना मान लो कि हाँ मुझे समझ में आ गया। ऑफ कोर्स वो आपका इल्यूजन होगा, मीनिंग तो ट्रेसेस के अंदर ही छुपा हुआ है। लेकिन आपको इससे एक चीज तो साफ हो गई होगी कि स्ट्रक्चरलिस्ट जिस बड़े स्ट्रक्चर की बात करते थे ना, वो स्ट्रक्चर अपने आप में सेल्फ कंटेंट नहीं होता। उस स्ट्रक्चर को भी आइडेंटिटी मिली है दूसरे एलिमेंट से। इसलिए हमारे डेरिडा स्ट्रक्चरलिज्म के आइडिया को थोड़ा फर्दर, थोड़ा गहराई में जाकर डिस्कस करते हैं, इसलिए उनको पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट कहा जाता है। तो कहलाना इनको बिल्कुल पसंद नहीं था। आप क्यों पसंद नहीं था मुझे नहीं पता, मैंने बोला था मैं बताऊंगा लेकिन मुझे नहीं पता, आप सर्च कर लो। और इसी स्टेटमेंट के साथ में I rest my case.
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आई होगी दोस्तों, कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि डीकंस्ट्रक्शन के अंदर डेरिडा ने क्या बोलने की कोशिश की है। ऐसे ही और भी वीडियोस आती रहेगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।